सो हे गाइज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप फाइफ ऑल राउंडर स्मार्टफोन अंडर रूपीज 16,000 सो अगर आपका बजट 13-16,000 के बीच में है और इस प्राइज रेंज में अपने लिए एक बेस्ट और पर्फेक्ट स्मार्टफोन पर्चेश करने की सोच रहे तो ये वीडियो आपके लिए काफ इंडरस्टिंग होने वाली है और गाइज ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है आप में से कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि कुछ ऐसे स्मार्टफोन के बारे में बताओ जो कि 15-16,000 के प्राइज में आता हो लेकिन और हो चाहे वह कैमरा वाइज हो बैटरी वाइज हो परफॉमेंस वाइज हो या फिर 5G नेटवर का सुपोर्ट हो इस वीडियो मे हमने 5 ऐसे स्मार्टफोन को सेलेक्ट किया है जो कि 13-16,000 की बीच में आते हैं लेकिन स्पेसिफिकेशन काफी तगरे देखने को मिलते हैं प्राइस की अकोर्डिंग और गैज इन सभी स्मार्टफोन के प्रोज और कौन्स भी बताऊंगा कि क्यों आपको लेना चाहिए फि इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो ज़रूर चेक आउट कर लेना तो शुरू करते हैं गाईस नमबर वन से और नमबर वन पर हमने रखा है 6.78 इंचेस का Full HD Plus IPS पैनल देखने को मिलता है लेकिन 120 Hz का refresh rate देखने को मिल जाएगा और इसे के साथ HDR10 certified है तो डिस्प्ले क्वालिटी काफी अच्छी देखने को मिल जाती है और ये फोन एकलोता ऐसे स्मार्टफोन है जिसमें आपको 120 Hz का refresh rate देखने को मिलता है वो भी 12-13 1000 के प्राइस पॉइंट पे और ये फोन हाइब्रीट सिम स्लोट के साथ आता है तो एक सीम और एक मेमरी कार लगा पाएंगे या फिर दो सीम कार्ट लगा सकते हैं 4G नेटवर्क के साथ आता है इसी के साथ रियर साथ में फिंगर्पिन स्कैनर देखने को मिल जाता है और फ जो कि अल्टरावीट के लिए आता है और थाड़ क्यामरा देखने को मिल जाता है और फ्रंट में 16 मेंसीन में 100 डेखने को मिल जाता है रियर कैम्रे से अल्टरा-एच्डी वीडियो रिकॉर्ड करने का ओफशन दिया गया है की यूच्ई से विच्डी वीडियो तो देखने को नहीं मिलेगा वन अब दा बेस्ट चिप सेट है अंडर 15,000 प्राइज की बात करें तो चार जीब रैम और सब्सक्राइज की बात करें तो मीडियाटेक G95 का चीप सेट देखने को मिलेगा जो की एक गेमिंग चिपसेट है तो काफी अच्छा स्कोर देखने को मिला है तो गेमिंग में गेरा में या फिर मल्टी टास्किक में किसी भी तरह का इशू देखने को नहीं मिलेगा इसे के साथ आपको यूफस 2.2 का स्टोरीज भी देखने को मिलता है तो डेटा टांसफर काफी तेजी से कर पाएंगे और इस वन में आपको लेटिस्ट एंडुट 11 देखने को मिल जाएगा बेस्ट ओन MIUI 12 और एड्मी 910S की कैमेरा सेटप की बात करें तो इस वन में काफी इंटरस्टिंग कैम का देखने को मिल जाएगा और साइड मांटेट फिंगरपिन स्कैनर देखने को मिल जाएगा तो दो सीम और एक मेंबरी कार्ट लगा सकते हैं और हां ये फोन भी अगेंड 4G नेटवर्क के साथ आता है और बैटरी की बात करें तो 5000 मिली एमपेर की बैटरी देखने को मिल तो काफ इंटरस्टिंग बात हो जाती है और प्रैस की बात करें तो 6GB RAM और 64GB Storage के लिए 14,999 पे पे करने होंगे मतलब 15,000 के आसबास ये फोन आपको देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको 33W का चार्जर देखने को मिल रहा है सुपर AMOLED डिस्प्ले देखने को मिल रही है 64 में पिक्सल का Quad Camera सेटप देखने को मिल रहा है तो मेरे खाल से काफ इंडरस्टिंग पैकेस देखने को मिलता है रेडमी के तरफ से और दोस्तों नमबर 3 पर हमने रखा है Samsung Galaxy M32 को खेर जानते हैं कि Galaxy M32 में हमें क्या क्या फीचर देखने को मिल जाते हैं डिजाइन वगरा क से और दो थायोफिकशल के लिए और दो और सेंसर देखने को मिल जाते हैं दो जोंगेशलika 50MP का आड़ी से चार्ज करना एका चार्ज़ करना स्कानर देखने को मिलेगा जिसके कारण पीछे का लूग काफी क्लीन देखने को मिलेगा Android 11 के साथ आता है बेस्ट वन वन उट 3.1 और नॉक सिक्योर्टी भी देखने को मिल जाएगा साथ में सैमसंग पे मेनी भी देखने को मिल जाएगा Mediatek G80 का चिपसेट देखने को मिलता है जो की एक गेमिंग चिपसेट है तो ठिक ठाक पफॉर्मस देखने को मिल जाता है Day to Day Life में कोई इसू देखने को नहीं मिलेगा डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले काफी अच्छा देखने को मिलेगा 6.4 इंचेस का Full HD Plus Super AMOLED पैनल देखने को मिलता है लेकिन लेकिन 90Hz का रिफ्रेसर देखने को मिलेगा और इतना ही नहीं गाइस अप टू 800 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलेगी तो डिस्प्ले वाइस काफी अच्छा देखने को मिलेगा प्राइज की बात करें तो 4GB RAM और 64GB स्टोरेज के लिए 14,999 रुपे पे करने होंगे अगर आपके पास HDFC या फिर Axis का कार्ड है तो इस फोन को आप सारे 13,000 के आसपास परचेस कर पाएंगे तो 13-14,000 के आसपास ये फोन आपको देखने को मिल जाएगा तो अगर आपको 90Hz का AMOLED ब्राइटेस डिस्पले चाहिए या फिर 6000mAh के बैटरी चाहिए या फिर 64MP का Quad Camera से डब चाहिए तो definitely Samsung Galaxy M32 ले सकते हो और गैस नमबर 4 पर हमने रखा है Realme Narzo 30 Pro 5G को अब ये एक 5G स्मार्टफोन है इस स्मार्टफोन को already मैंने कई लिस्ट में इंक्लूट कर रखा है काफी तगरे फिचर्स देखने को मिलते हैं तो जानते हैं कि Realme Narzo 30 Pro में Cash Specification देखने को मिलता है तो शुरू करते हैं इस फोन के डिस्प्ले से तो इस फोन में 6.5 इंच का Full HD Plus IPS पैनल देखने को मिलेगा लेकिन 120 Hz का Refresh Set का Support देखने को मिलेगा तो काफी इंट्रेस्टिंग बात हो जाती है 180 Hz का Touch Sampling Rate भी दिया गया है और Realme Narzo 30 Pro में काफी अच्छा प्रोसेसर देखने को मिलता है Diamond City 800DU का चिपसेट देखने को मिलेगा जो की एक 5G चिपसेट है तो गेमिंग या फिर मुल्टी टास्किंग में किसी भी तरह का इशू देखने को नहीं मिलेगा और Camera Setup की बात करें तो इस फोन में Triple Rear Camera देखने को मिलेगा Primary Sensor 48MP का देखने को मिलेगा Second Camera 8MP का दिया गया है जो की Ultra Wide के लिए और Third Camera 2MP का देखने को मिलेगा जो की Bokeh Effect के लिए है Front में In Display 60MP का का देखने को मिलेगा Rear Camera से 4K 30fps तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे और ये फोन Hybrid Sim Slot के साथ आता है और Software की बात करें तो Endo 10 देखने को मिल जाएगा Price की बात करें तो 6GB RAM और 64GB Storage के लिए 16,999 पे पे करने होंगे हाला कि Realme ने हर स्मार्टफोन का Price बढ़ा दिया है दो दिन पहले इस फोन का Price 16,000 के आसपस था लेकिन अभी इस फोन का Price 17,000 हो गया है Realme ने हर स्मार्टफोन का Price बढ़ा दिया है एक से डेर हजार का लेकिन बहुत ही जल्द इस फोन का Price कम होगा क्यूंकि बहुत सारे सेल वेगरा आने वाले हैं और लास्ट में नमबर 5 पर हमने रखा है Realme 8 को अब यह फोन भी वन अब दा बेस्ट है अंडर 15,000 क्यूंकि इस स्मार्टफोन में कैमरा सेटप तो काफी कमाल का देखने को मिली जाता है उसे के साथ डिस्प्ले भी काफी अच्छी देखने को मिलेगी और 9 कैमरा उसे की स्थेथजियर रिखेने को मिल जाएंगे तो और सिंसर के देखने को मिल्ा की सोनी का इमिजस काफी अच्छी देखने को मिल तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे साथ में slow motion वीडियो रिकॉर्ड का भी option देखने को मिल जाता है जिसके output की बात करें तो 720p तक कर पाएंगे बाकी night mode या फिर portrait mode ये सारी features देखने को मिल जाते हैं तो camera setup काफी अच्छा देखने को मिलेगा front camera से 1080p तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे 30 fps तक इसी के साथ rear camera में 10x तक digital zoom का support भी देखने को मिल जाता है बात करते हैं realme 8 में display कैसा देखने को मिलता है तो 6.4 inch का full HD plus super AMLO display देखने को मिलेगा 430 nits तक की peak brightness देखने को मिल जाएगी और hearts condition में 600 nits तक की peak brightness देखने को मिल जाती है and for smooth response 180 hertz का touch sampling rate भी दिया गया है तो display wise काफी अच्छा रहने वाला है android 11 के साथ आता है based on realme UI 2.1 इसी के साथ इसमें लगा हुआ है in display fingerprint scanner बाकी triple slot का option देखने को मिल जाएगा तो 2 SIM और एक memory card लगा पाएंगे 4G network के साथ आता है और backside में आपको polycarbonate body देखने को मिलती है लेकिन design वेगरा ठिक ठक देखने को मिल जाता है अच्छा attractive साथ design है battery की बात करें तो 5000 mAh की battery देखने को मिल जाती है उसी को तीजी से charge करने के लिए 30W का fast charger भी देखने को मिल जाएगा processor की बात करें तो Mediatek G95 का chipset देखने को मिलेगा जो की एक gaming chipset है तो gaming में या फिर multitasking में किसी भी तरह का issue देखने को नहीं मिलेगा अच्छा खासा gameplay कर पाएंगे और ये phone काफी light weight है इस phone की thickness की बात करें तो 8mm की thickness देखने को मिलेगी तो काफी slim device है अगर आपको light weight या फिर handy सा smartphone चाहिए तो इस smartphone को purchase कर सकते हो overall काफी अच्छे features देखने को मिल जाते है price की बात करें तो 4GB RAM और 128GB storage के लिए 15,999 रुपे पे करने होंगे जबकि इस phone का price 2-3 दिन पहले ही 14,999 रुपे था तो इस phone का भी price 1000 से बढ़ा दिया गया है औल्दो Realme ने हर smartphone पे 1-15,000 का price बढ़ा दिया है लेकिन आप वो उमीद कर सकते हैं कि इस phone का भी price बहुत ही जल्द कम होगा So guys यही थे कुछ best and all-rounder smartphone under 16,000 इस समय पर यह सारे smartphone best है अपने price के according आप इन में से किसी भी smartphone को purchase कर सकते हो अपनी uses and requirement के हिसाब से खेर आज की वीडियो में इतना ही था बाकि आप मुझे जरूर बताना कि आपको इन सबी में से best कौन सा लागा और आप कौन सा purchase करने की सोच रहे हो और हाँ गाइस अभी तक वीडियो को like ने किया तो please like कर दीजिए और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को subscribe कर सकते हो और उसी के साथ bell icon को on कर लो और कुछ पोचना है तो Instagram पर आ सकते हो instantly reply मिल जाएगा बाकि मैं मिलता हूँ आपको next video में